सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। मैं हूं सनी, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study Sunny Edu classes में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे 11 जून 2023 की फ़र्स्ट शिफ्ट क्वेश्चन को, जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखिए फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए गए हैं। अगर आप इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इसलिए आप सभी इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली क्लास का नोटिफिकेशन मिलते रहे। देखिए फ्रेंड्स, ये क्लास आपको कहीं ना कहीं पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इसी के साथ देर न करते हुए आज की इस बेहतरीन क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो आज का पहला क्वेश्चन है, यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है पेरिस। देखिए फ्रेंड्स, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस में स्थित है, आप सभी ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, पेरिस की राजधानी फ्रांस है और यहीं यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है। देखिए फ्रेंड्स, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस में स्थित है। यूनेस्को संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक वैज्ञानिक संस्कृति का संगठन है। यूनेस्को का कार्यक्रम एजेंडा 2030 में परिभाषित सतत विकास लक्ष्यों की प्राप्ति में योगदान करते हैं, जिसे 2015 में संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा अपनाया गया था। देखिए फ्रेंड्स, प्राथमिक उद्देश्य शांति बनाए रखना, गरीबी उन्मूलन, सतत विकास और शिक्षा, विज्ञान, संस्कृति, संचार और सूचना के माध्यम से पारंपरिक स्वाद में योगदान देना। देखिए फ्रेंड्स, यूनेस्को एक सौ सड़सठ देशों में एक हज़ार तिहत्तर विश्व स्थलों की संरक्षित करता है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, ये क्लास आपको कहीं ना कहीं पसंद आ रही है तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है 106। देखिए फ्रेंड्स, भारत में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो 106 राष्ट्रीय उद्यान हैं, आप सभी ध्यान रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, भारत में उद्यान की श्रेणी 106 है जो संरक्षित क्षेत्र में है। देखिए फ्रेंड्स, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान 1936 में स्थापित किया गया था, जिसे अब उत्तराखंड में जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के रूप में जाना जाता है। देखिए फ्रेंड्स, 1970 में भारत केवल 5 राष्ट्रीय उद्यान थे। देखिए फ्रेंड्स, 1970 में भारत में केवल 5 राष्ट्रीय उद्यान थे और 1972 में भारत संरक्षण पर निर्भर प्रजातियों के आवासों की सुरक्षा के लिए 1973 में वन संरक्षण अधिनियम और प्रोजेक्ट टाइगर को अधिनियम किया गया और वर्तमान में 106 राष्ट्रीय उद्यान हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में संजीवनी संस्थान कहाँ स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है भोपाल में। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में संजीवनी संस्थान कहाँ स्थित है? तो भोपाल में स्थित है, आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, black buck national park Bharat में किस राज्य में स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है गुजरात में। देखिए इसमें black buck national park Bharat के किस राज्य में स्थित है? तो गुजरात राज्य में स्थित है। देखिए फ्रेंड्स, अन्य राष्ट्रीय वसंधा राष्ट्रीय उद्यान, ब्लैक बैक राष्ट्रीय उद्यान, गिर वन राष्ट्रीय उद्यान, समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है। देखिए फ्रेंड्स, ब्लैक नेशनल पार्क भारत के गुजरात राज्य में स्थित है और गुजरात राज्य के भवार भावनगर जिले में स्थित है और Bhavnagar black national park Gujarat के लोकप्रिय और सबसे अधिक देखे जाने वाले राष्ट्रीय उद्यानों में से एक है। देखिए फ्रेंड्स, इस अभ्यारण्य को मुख्य रूप से ब्लैक बैक्स के संरक्षण के लिए घोषित किया गया था। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है जनजाति कार्य विभाग। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर जनजाति कार्य विभाग रख दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में अब आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर जनजाति कार्य विभाग रख कर दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, जननायक बलिदानी बिरसा मुंडा के जन्मदिन पर आयोजित कार्यक्रम के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसकी घोषणा की है। देखिए फ्रेंड्स, इससे पूर्व भी शिवराज सरकार आदिम जाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर जनजाति कार्य विभाग किया था। देखिए फिर जिसके बाद कमलनाथ सरकार ने फरवरी 2019 में जनजाति कल्याण विभाग का नाम बदलकर आदिम जाति कल्याण विभाग कर दिया था। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का प्रथम चालित टेलीफोन एक्सचेंज मध्य प्रदेश में कहाँ पर है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में देश का प्रथम संचालित टेलीफोन एक्सचेंज मध्य प्रदेश के किस जिले में है और कहाँ है? तो शिवपुरी में है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय नदी जोड़ो परियोजना लागू करने में मध्य प्रदेश राज्य कौन सा स्थान पर है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है प्रथम स्थान पर। देखिए फ्रेंड्स, राष्ट्रीय नदी जोड़ो परियोजना लागू करने में मध्य प्रदेश राज्य प्रथम स्थान पर है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन आपके जेल प्रहरी और वन रक्षक में पूछे जा रहे हैं, तो आप सभी इस वीडियो को पूरा शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, इनकोस 2023 युद्धाभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है ग्रीस में। देखिए फ्रेंड्स, इनकोस 2023 युद्धाभ्यास का आयोजन ग्रीस में किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, ग्रीस में 18 अप्रैल इनकोस 2023 का नाम का राष्ट्रीय युद्धाभ्यास होने जा रहा है, जिसमें विश्व के सर्वाधिक लड़ाकू विमानों को शामिल किया गया है। और इस युद्धाभ्यास का मुख्य उद्देश्य था युद्ध के दौरान उच्च मानकों को खरा उतरना है और हवाई हमले में सभी अमयों को समझना है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो को महाकाव्य काल किस नाम से जाना जाता था? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है चेदी से। देखिए फ्रेंड्स, खजुराहो को महाकाव्य काल में किस नाम से जाना जाता है? तो चेदी नाम से जाना जाता है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरा भूमिया का मेला कहाँ लगता है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में हीरा भूमिया का मेला लगता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, भारत भवन के वास्तुकार कौन है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है चार्ल्स कोरिया। देखिए फ्रेंड्स, चार्ल्स कोरिया भारत भवन के वास्तुकार हैं। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत और फ्रांस की वायु के सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास को क्या कहा जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स, भारत और फ्रांस की वायु के सेनाओं के बीच जो संयुक्त अभ्यास होती है उसे गरुड़ कहा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, भारत और फ्रांस की वायु के सेनाओं के बीच संयुक्त अभ्यास को गरुड़ कहा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, इस सामरिक द्विपक्षीय इंडो फ्रेंच अभ्यास का उद्देश्य था वायु रक्षा जमीनी हमले के अभियानों में फ्रांसीसी और भारतीय चालक दल में अंतर को बढ़ावा देना। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है जगदीशपुर। देखिए फ्रेंड्स, जगदीशपुर यानी कि मध्य प्रदेश के अंदर इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर जगदीशपुर कर दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश सरकार ने फरवरी 2023 में भोपाल जिले में स्थित इस्लाम नगर गाँव का नाम बदलकर जगदीशपुर करने की घोषणा की है। देखिए फ्रेंड्स, इस्लाम नगर गाँव भोपाल में लगभग 12 किलोमीटर दूर स्थित है और यह इस्लाम नगर यानी कि जगदीशपुर किलों के लिए प्रसिद्ध है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है ए के मोहंती को। देखिए फ्रेंड्स, परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष के रूप में ए के मोहंती को नियुक्त किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, अजीत कुमार मोहंती को परमाणु ऊर्जा आयोग का नया अध्यक्ष और परमाणु ऊर्जा विभाग का नया सचिव नियुक्त किया गया है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून कब प्रभावी हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है 1 मार्च 2014 में। देखिए फ्रेंड्स, 1 मार्च 2014 में मध्य प्रदेश के अंदर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून प्रभावी हुआ था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, मध्य प्रदेश का राज्य पशु क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है बारसिंघा। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश का राज्य पशु क्या है? तो बारसिंघा है, आप सभी ध्यान रखिएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, राज्य जनजाति संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है भोपाल में। देखिए फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश का जो राज्य जनजाति संग्रहालय है वो कहाँ स्थित है? तो भोपाल में स्थित है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, देखिए फ्रेंड्स, सयांता बल किस दिशा में है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है द्रव के प्रवाह के विपरीत दिशा में है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, त्वरण की इकाई क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है एम बाई एस टू। देखिए फ्रेंड्स, एम बाई एस टू त्वरण की इकाई है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष की इकाई क्या है? तो देखिए फ्रेंड्स, सही आंसर है खगोलीय दर की प्रकाश वर्ष की इकाई है। आप सभी ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।